नमस्कार लाइफ सिटीज के आस्ट्रो चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ प्रियांक सौरव देश के विभीन हिसों से लगातार ऐसी तस्वीरे आ रही है कि भगवान शिवजी के जो सवारी है नंदी वो दूठ पी रहे है और इस तरह की तस्वीरे लगातार वैडल हो रही है लेकिन अब जो ताजा मामला है वह राची का है और राची का मामला यह है कि अब वहाँ नाग देवता दूठ पी रहे है जी हाँ राची के कूटे गाउं में हनुमान मंदिर में इस्थित शिवलिंग और उस पर इस्थित धातू के नाग देवता अब दूठ पीने लगे हैं इस घटना से लोगों में काफी उत्सा है लोग काफी उत्साहित है जो चमतकार देख रहे हैं इसको देखकर लोग काफी उत्साहित है लोग नाग देवता को दूठ पीलाने की लगातार कोशिश कर रहे हैं कि आप तस्वीरों के माध्यम से देखिए कि किस तरह लोग चम्मत से नाग देवता को दूद पिलाने का प्रयास कर रहे हैं वहीं इसको लेकर काफी उत्साही थे लोग काफी श्रधालू आपे मवजूद हैं इस दोरान एक श्रधालू क्या कुछ कहती है पहले आप सुने क्योंकि ये कहली बार हुआ है ऐसा हम लोग के गाव में और हम तो बहुत जादा इसक्षात हैं दूद पिर हैं भले धातू के बने हुए हैं लेकिन एक सजीव नाग की तरह दूद पिर हैं इसे लोगों में काफी कौतूलता बनी हुई है और लोग वहाँ पर इकठा हो रह रही है आपको बता दे कि देश के विविन हिस्सों में इन दिनों नंदी के दूध पीने की खबरे लगातार वाइरल हो रही है पहले जार्खंड के पलामू से इसतरह की तस्वीर आई जहां नंदी जो शिव जी की सवारी है वो दूध पी रहे थे और अब उसके बाद उत परपुर के सकरा प्रखंड से भी इस तरह की तस्वीरे सामने आई जहां शिवलिंग के नजदिक इस्थित नंदी जो की निर्जीव होते हैं जो पत्थर से बने होते हैं वो दूद और जल पीते हुए पाए गए हैसा पताया जाता है श्रधालो की माने तो वो कहते हैं कि वो इस चीज को देख रहे हैं और काफी उत्साहित हैं लोगों में काफी कौधूलता बनी हुई है वहाँ पे पहुच रहे हैं देख रहे हैं और सभी चाहते हैं कि अपने हाँ से वो नाग देवता को दूद पिलाए और इसको लेके लोगों में काफी खुशी है आपने अब